नमस्कार। हर इंसान के जीवन में एक ऐसा दौर जरूर आता है जब उसका किस्मत और उसके हालात दोनों साथ न दे। उस वक्त उस इंसान को ऐसे लोगों की भी सुननी पड़ती है ना जिनकी कोई औकात नहीं होती, जिनकी समाज में कोई वैल्यू नहीं होती है, जो दो दर्जे के आदमी होते हैं, फिर भी उस वक्त उन लोगों को सुना जाते हैं जो मेहनती होते हैं और जो जिनकी जो किसी कारण किस्मत और हालात से कमजोर हो जाते हैं, उनको वे सुना जाते हैं। तो बहुत से लोग पूछते हैं कि सर ऐसे समय में क्या करें, ऐसे समय में उन लोगों को जवाब कैसे दें। एक बात जिंदगी में हमेशा ध्यान रखना, आप अकेले नहीं हो जो ऐसी घटना आपके साथ घटी है। जीवन में हर इंसान के जीवन में ऐसा दौर जरूर आता है जब उसकी किस्मत और उसके हालात कुछ भी साथ न दे, चारों तरफ उसे अंधकार ही दिखाई दे, कहीं भी उसको उजाला दिखाई न दे। ऐसा दौर सबके जीवन में आता है और वह दौर भी गुजर जाता है और अच्छा दौर भी वापस आता है। लेकिन जो लोग ऐसे समय में दूसरों की गलतियां निकालते हैं ना, उन लोगों को कभी भी ध्यान रखना कि ऐसे वक्त में, आपके बुरे वक्त में उन लोगों को कभी जवाब न दें। ऐसे लोग कौन होते हैं पता है आपको? ऐसे लोग वही होते हैं जब आप सफलता के झंडे गाड़ रहे होते हैं ना, तब वो आपकी सफलता से चिढ़ते हैं। उनके मन में एक फ्रस्ट्रेशन की भावना भरी हुई रहती है। वो बस आपकी एक गलती का इंतजार करते हैं और जब किस्मत और हालात से अगर आपसे वो गलती हो गई तो उस वक्त वो आपको जरूर दो बातें कहेंगे। अपने मन की फ्रस्ट्रेशन, अपने मन की ईर्ष्या आपके ऊपर निकालेंगे। क्यों निकालेंगे? क्योंकि वो तो जिंदगी में कभी सक्सेस हुए नहीं, आपकी सफलता से वो चिढ़ते थे और अगर आपसे बाई मिस्टेक गलती हो गई तो उनको मौका मिल गया आपको नीचा दिखाने का। आप उनके अंदर जो फ्रस्ट्रेशन है ना, आपके ऊपर निकालने का उनको मौका मिल गया। लेकिन आप एक बात हमेशा जीवन में ध्यान रखें, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, kismat sath nahi de रही, हालात साथ नहीं दे रहे, कोई बात नहीं, लेकिन उस वक्त ऐसे इंसान को कभी जवाब मत दे। अगर ऐसे इंसान को उस वक्त आप जवाब दोगे ना तो लोग आपको ही गलत समझेंगे, आपको कहेंगे यार एक तो आपने गलती की और दूसरी आप इन लोगों को सुना रहे हैं। आप उनको जवाब मत दें। आप मन ही मन एक संकल्प ले और यह संकल्प ले कि मैं वापस उसी पोजीशन पर, वापस मेरा वही लक्ष्य पाके दिखाऊंगा। और जब आप जीवन में वापस उसी पोजीशन पर आते हो और वापस वही लक्ष्य पाते हो ना, तो यही जवाब आपका उनको मिलता है। और उस वक्त वापस वो उन मन ही मन वो दुखी होते हैं जब आपको सफल देखकर। तो ऐसे जो लोग होते हैं ना, निकम्मे लोग, उनको जब आपकी किस्मत और हालात खराब होना तो उस वक्त जवाब ना दें। उस वक्त आप और मेहनत करें, आप अपने लक्ष्य को पाने की कोशिश करें और अपने आप को मोटिवेट करें कि मैं भी कुछ करके दिखाऊंगा, और कुछ करके दिखाए ऐसे निकम्मे लोगों को। और जब आप सफल हो जाओगे ना, तो आपका सबसे बड़ा जवाब यही होगा इन निकम्मे लोगों को। और पता है आपको, जो सच्चे दिल से आपको चाहते होंगे ना, जब आपकी किस्मत और हालात दोनों खराब होंगे ना, जो सच्चे दिल से आपको चाहते हैं, जो सच्चे दिल से आपके हितैषी होते हैं ना, वो कभी आपकी गलती नहीं निकालेंगे। वो यही कहेंगे, यार कोई बात नहीं, गलती हो गई, वापस मेहनत करो, वापस आगे बढ़ो, तुम ये कर सकते हो। वो उस वक्त उस सिचुएशन में आपको मोटिवेट करेंगे, डीमोटिवेट नहीं करेंगे। लेकिन जो आपसे ईर्ष्या करते हैं, जो आपसे जलते हैं, जिनकी मन में फ्रस्ट्रेशन भरी होती है आपके प्रति, वो लोग क्या करेंगे? वो लोग उस वक्त आपको डीमोटिवेट करेंगे, आपको बार बार आपकी गलती को आपको बताते रहेंगे और आपको और फ्रस्ट्रेशन की तरफ धकेलेंगे। इसीलिए ऐसे लोगों को उस वक्त बिल्कुल जवाब मत दें, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहें और जीवन में टॉप लक्ष्य पाकर उनको जवाब दें। और जब आप जीवन में टॉप लक्ष्य पर पहुंचोगे ना, तब वो सबसे बड़ा जवाब उनको होगा। इसीलिए जीवन में एक बात ध्यान रखना, बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं कि सर जब हमारे किस्मत और जब हालात खराब होती है ना, तो ऐसे ऐसे लोग भी हमें सुना के चले जाते हैं ना, जिनकी कोई औकात नहीं होती है, तो उनको हम उस वक्त जवाब कैसे दें? उस वक्त इस तरीके से उनको जवाब दें।